पार दोस्तों क्या हाल चाल है आज की इस फिडियों में आपको बाताऊंगा How to add virtual RAM storage यानि कि इस phone में RAM memory क्या से बाढ़ है दोस्तों सबसे पहले phone के settings में जाना होगा settings open काने के बाद यहां साज बार पे find करेंगे extension अब इस instruction पर click करके सीधा RAM settings में जा सकते है यहां तो phone settings open काने के बाद scroll करती हुए नीचे नीचे आईए next additional settings में जाना है additional settings से काई सर hidden features एक्सेस कर सकते है यहां एक special features दिया गया है memory extension इस पे tap करके यहां आप virtual RAM storage बाढ़ा सकते है यहां 2GB से लेकर 5GB तक RAM storage बाढ़ा सकते है वो depend करेगा अपकी internal storage के उपर RGB तक बढ़ाएंगे reboot your device to apply changes reboot पर tap करके device restart करना होगा reboot का मतलब है phone के एक पर switch off करके वापस on कर लेना उसके बाद virtual RAM memory add हो जाएंगे गाईज device restart करने के बाद RAM memory चेक कर सकते हैं पहले चाहाजी भी था अब virtual RAM add होके एक रजी भी हो चुका है तो दोस्तो इस तरीके से अब अपने phone में virtual RAM storage add कर सकते हैं दोस्तो internal storage का कुछ हिस्सा virtual RAM ले लिया एक्जम्पेल पहले इस phone में 6GB RAM और 108GB internal storage था RAM extension करने के बाद RAM हो चुका है 11GB और internal storage हो गया है 123GB बाद में जब RAM extension features off कर देंगे तब internal storage 108GB हो जाएगा तो दोस्तो इस तरीके से जब ज़रूओत हो virtual RAM बारा सकते हैं उम्मिद करते हूँ कि ए वीडियो आपके लिए बहुत धेरफूल था तो अमड़े वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत सुक्रिया